चलिए बनाते हैं Turai से कुछ ऐसा जिससे हमें सैंडविच और पिज़्ज़ा की याद बिल्कुल भी ना आए और जो अंदर से हो सॉफ्ट और बाहर से हो क्रिप्सी और जिसे खाने में खूब मज़ा आए। तो फ्रेंड्स, Turai एक वेजिटेबल है जिसे हम सब्ज़ी के फॉर्म में खाते हैं और मोस्टली टाइम ये खाना पसंद नहीं करते हैं या कुछ लोगों को ये पसंद नहीं आती है। तो यहाँ हम सब्ज़ी नहीं बनाएंगे, यहाँ हम कुछ डिफरेंट ट्राई करेंगे। Turai को अच्छे से वॉश करके छील लें और सर्कल पीसेस इस तरह से कट कर लीजिए। थोड़े थिक पीसेस कट कीजिएगा फ्रेंड्स। इसके बाद एक पेस्ट हम बनाएंगे जिसके लिए हम आधा कप बेसन लेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी और थोड़ा सा खाने का सोडा और अच्छे से सब कुछ मिक्स करके आप इस तरह से एक पेस्ट रेडी कर लीजिए। तो कंसिस्टेंसी आप देख लें फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। इसके बाद हम मीडियम फ्लेम पे ऑयल को हीट करेंगे और ये जितनी Turai है इसे हम बेसन में अच्छे से डालकर डिप करेंगे और दोनों तरफ से कोटिंग लगाने के बाद हम इसे ऑयल में फ्राई करने के लिए वन बाई वन डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, इसका जो बेस्ट पार्ट है कि आफ्टर फ्राई जब हम Turai को निकालते हैं ऑयल से तो इसमें लगी बेसन की जो कोट, कोटिंग है ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी सी लगती है। फ्रेंड्स, अंदर इसमें मॉइस्चर होता है तो ये अंदर से सॉफ्ट और क्रिस्पी लगता है। तो जब ये मुंह में जाता है तो एक नहीं ढेर सारा खाने का मन करता है। फ्रेंड्स, आप इसे दाल राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, अमेजिंग कॉम्बिनेशन है। डेफिनेटली आपको ये पसंद आएगा, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। दाल राइस के साथ ये Turai के पकौड़े, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। फ्रेंड्स, ऐसा कौन है जिसे पकौड़े ना पसंद हो? पकौड़े तो हर कोई पसंद करता है। हाँ, कुछ लोग प्रिकॉशन ज़रूर लेते हैं इसके लिए, लेकिन कभी-कभी तो खाना बनता है। तो देर किस बात की है, आप क्या सोच रहे हैं? बस फटाफट से किचन में जाएँ या मार्केट जाएँ और Turai खरीद कर ले आएँ, आई मीन नेनुआ खरीद कर ले आएँ और उसके पीसेस कट करें और बस बनाएं फटाफट से ये चटपटे करारे और मज़ेदार से Turai के ये पकौड़े। तो Turai का ये सबसे स्वादिष्ट नाश्ता आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, अपने खूब सारे फ्रेंड्स के साथ इस recipe को शेयर करें ताकि वो भी इंजॉय कर सके इस चटपटे करारे Turai के पकौड़ों को। अपना खूब सारा सपोर्ट देने के लिए फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज ही बनाएं ये मज़ेदार और चटकारे वाले Turai के पकौड़े और भूल जाएं सैंडविच पिज़्ज़ा। और अब बार बार Turai की सब्ज़ी खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप इन पकौड़ों को बनाएं, इंजॉय करें अपनों के साथ।